हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरह से हम प्रिंट कमांड को कैंसिल कर सकते हैं अपने Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम में, और ये सारे प्रिंटर्स में चलेंगी Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम में। तो कभी-कभी क्या होता है, आप कोई भी प्रिंट दे देते हैं और आपको बाद में लगता है कि वो प्रिंट नहीं देनी चाहिए थी, तो आप उसे कैंसिल करना चाहते हैं। तो अगर आप उसे कैंसिल नहीं करते हैं तो जैसे आप प्रिंट चालू करेंगे, आपका प्रिंटर चालू करेंगे तो प्रिंट ऑटोमेटिकली आपके प्रिंटर से आ जाएगी। तो इसी को रोकने के लिए आपको उस प्रिंट को कैंसिल करना पड़ता है। तो उसके लिए आपको what you want to print को जाना पड़ेगा और वहाँ से उस प्रिंट को कैंसिल करना पड़ेगा। उसे जाने के लिए आपको दो प्रकार है। तो सबसे पहले हम जाएंगे स्टार्ट में और कंट्रोल पैनल को क्लिक करें, कंट्रोल पैनल टाइप करेंगे, कंट्रोल पैनल को क्लिक करेंगे। यहाँ से Devices एंड Printers में जाएंगे और यहाँ पे जिस प्रिंटर को आपने प्रिंट दी होगी उसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा सी व्हाट्स प्रिंटिंग, उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपने जो कोई भी प्रिंट्स दे रखी होगी और आपके प्रिंटर में वो जो नहीं गई होगी वो सारी प्रिंट्स यहाँ पे दिखाई देगी। तो दूसरे एक प्रकार से भी आप इसे ओपन कर सकते हैं, इसे भी क्लोज कर लेता हूँ, इसे भी क्लोज कर लेता हूँ। तो आप टास्क मैनेजर में जाएंगे यहाँ पे और यहाँ पे शो हिडन आइकॉन्स के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको प्रिंटर का ऑप्शन मिलेगा, उसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो फिर से वही ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो अगर आप मैन्युअली किसी प्रिंट को डिलीट करना चाहते हो, सपोज इस प्रिंट को डिलीट करना चाहते हो, इसके ऊपर राइट क्लिक कर दीजिए और कैंसिल कर दीजिए। तो ये प्रिंटर नॉट जो है यहाँ से देखिए मैं कैंसिल कर लेता हूँ, तो यस के लिए जाऊंगा तो ये प्रिंट यहाँ से कैंसिल हो जाएगी। आप सारी के सारी प्रिंट यहाँ से कैंसिल करना चाहते हो तो यहाँ पे प्रिंटर में आ जाइए और यहाँ से cancel, cancel ऑल डॉक्यूमेंट्स के ऊपर क्लिक कर दीजिए, यस के ऊपर क्लिक कर दीजिए, तो आपके सारे प्रिंट्स यहाँ से कैंसिल हो जाएंगे। तो दोस्तों ये सिंपल तरीका था किसी भी प्रिंट कमांड को कैंसिल करने का अपने Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम में, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।